अस्सलाम वालेकुम, हम कैम्ब्रिज O Levels Mathematics की कंप्लीट वीडियो सीरीज़ के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हैं और आज एक और चैप्टर, एक और एक्सरसाइज आपके सामने सॉल्व करेंगे। ये हम बुक जो यूज़ कर रहे हैं वो Audrey Simpson की कर रहे हैं, जिसमें हम पूरी बुक को सॉल्व कर रहे हैं और आज एक्सरसाइज उसकी 6.11 सॉल्व करेंगे। ज्योमेट्री है और आज Solid Shapes के बारे में हम जिक्र करेंगे, उसके एजेस और उसके फेसेस और उसके वर्टाइसेस को हम डिस्कस करेंगे। बहुत आसान है, बिल्कुल बेसिक बच्चों वाली एक्सरसाइज है कि अगर एक क्यूब होता है, सॉरी, अगर एक क्यूब होता है तो उस क्यूब के को इमेजिन करना कि ये क्यूब का जो है वो एज है, जो ये लाइंस मिलके बनाती हैं एजेस होते हैं, ठीक है। और वो एज भी इमेजिन करना जो नज़र नहीं आ रहे, ये एज नज़र नहीं आ रहे होंगे हमें, ठीक है, ये भी एज हैं। फिर ये जो होता है ये फेस कहलाता है, ठीक है, ये फेस है। तो एक क्यूब में छः फेसेस होते हैं, ठीक है। यही तरह से <clears throat> ये जो कॉर्नर्स होते हैं जहाँ पे के एजेस एंड होते हैं, ये वर्टाइसेस कहलाते हैं, ठीक है। वर्टेक्स एक को कहें तो ये वर्टेक्स होता है, ठीक है। एज, फेस और वर्टेक्स, फ़िलहाल सिर्फ इसी में पूरी एक्सरसाइज सॉल्व हो जाएगी। तो हम ये 6.11 शुरू करते हैं जल्दी से, आ, आसान है। सबसे पहले तो हम ये देखते हैं कि इन्होंने हमसे क्या पूछा है। पहले में क्यूब में तो कुछ नहीं पूछा, बताया क्यूब के छः फेसेस होते हैं, क्यूब के बारह एजेस होते हैं, गिन लीजिए। और number of vertices corners cube में आठ होते हैं। <clears throat> क्यूबॉइड में एग्जाम्पल भी दी है, क्यूबॉइड में मैच बॉक्स की एग्जाम्पल दी है। नंबर ऑफ़ फेसेस छः होते हैं, नंबर ऑफ़ एजेस कितने होते हैं क्यूबॉइड में भी देखिए तो एक दो तीन चार और पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह, क्यूबॉइड में भी बारह होते हैं। और नंबर ऑफ़ वर्टाइसेस कितने होते हैं क्यूबॉइड में? क्यूबॉइड और क्यूब के वर्टाइसेस और एजेस और फेसेस सब सेम होते हैं, सिर्फ उसकी लेंथ्स का फ़र्क होता है। तो क्यूब और cuboid is the same in terms of faces, edges and vertices. अच्छा जी, फिर हमसे पूछ रहे हैं सिलेंडर की कोई एग्जांपल नहीं, ये तो कम अज़ कम आप लोग खुद कीजिए, एग्जाम्पल्स का खाना खुद फिल कीजिए कि आपके ख्याल से इसकी क्या क्या एग्जाम्पल्स हो सकती हैं, कहाँ कहाँ आपने देखना है, देखा है। तो क्यूबॉइड में कोई वर्टाइस नहीं होती, कोई वर्टेक्स नहीं होती, क्यूबॉइड के दो फेसेस होते हैं, ठीक है, आ, तीन फेसेस होते हैं, एक फेस ये, एक फेस ये और एक ये, इसका पूरा फेस, ठीक है। क्यूबॉइड के तीन फेसेस होते हैं।
और एजेस, ये एजेस ये हैं, क्यूबॉइड के अंदर दो एजेस लिए जाते हैं। अब ट्रायंगुलर प्रिज्म की बात करते हैं। ट्रायंगुलर प्रिज्म की कोई एग्जांपल आप दीजिए, जैसे कि टेंट आप कह सकते हैं। <clears throat> ये कोई बैरल हो सकता था। अच्छा नहीं, मिसालें तो आपने खुद देनी थी, सॉरी सॉरी सॉरी। अच्छा सी, इसमें आपको बताना है कि इसके कितने फेसेस हैं। एक फेस, दो फेस आगे पीछे हैं, तीन फेस, चार फेस आगे पीछे हैं और एक नीचे अलग से फेस है। पांच फेस लग रहे हैं मुझे तो, आप बताइए इसके कितने एजेस हैं। तो एक दो तीन तो ये रहे, एक दो तीन तो ये रहे और एक दो तीन तो ये रहे। तो मुझे तो ऐसा लग रहा है कि इसमें नौ एजेस हैं, आप बताइए। और आखिरी सवाल है इसमें कितने वर्टाइसेस हैं। तो एक दो तीन चार पाँच छः कोने लग रहे हैं मुझे इसके। आप बताइए कि मैं ठीक कह रहा हूँ कि नहीं कह रहा। तो अब ये कैसे करना है तो मैंने समझा दिया आपको। अब इसमें जो रिमेनिंग हैं वो आप खुद फिल कर सकते हैं, जैसे कि टेट्राहेड्रन ट्रायंगुलर बेस्ड पिरामिड, ठीक है, पिरामिड है, पिरामिड है जो ट्रायंगल बेस्ड है। इसका मतलब क्या हुआ कि एक दो तीन चार पाँच छः इस तरह से ऊपर टॉप से देख रहे हैं आप उसको, ये समझिए, ठीक है, ऐसे ही है ना। हम्म, ये हम कहाँ से देख रहे हैं इसको समझते हैं। अच्छा, टेट्राहेड्रन की इन्होंने शक्ल जो बनाई है वो बड़ी मुश्किल सी बनाई है, इसकी आसान शक्ल बना देता हूँ मैं कि ये ऐसे इसका बेस था और यूं जाके ये मिलते हैं यहाँ पे, ठीक है। ये एक ऐसा ट्रायंगल होता है, ठीक है। ये इसका फेस है, ये इसका पीछे का फेस है, एक उसके पीछे ही फेस है। समझ में आ रही है बात कि तीन ट्रायंगल ऐसे करके यूं करके मिला दिए हमने आपस में, और नीचे जो है वो नीचे भी एक ट्रायंगल बना हुआ है इसके। तो इसको देख के तो थोड़ी सी मुश्किल हो रही है सोचने में, लेकिन जैसे मैंने डायग्राम बनाई है उसको देख के शायद आपको थोड़ी सी आसानी हो। इसको एक और व्यू से मैं आपको दिखाता हूँ कि लेट सपोज कि ये यूं है, एक ट्रायंगल, दो ट्रायंगल और तीन ट्रायंगल, ये ऐसे तीन ट्रायंगल मिले हुए हैं। अब शायद ये और आसानी से आपको समझ में आ जाए, ठीक है। ये टेट्राहेड्रन शेप कहलाता है। इसके नीचे भी एक ट्रायंगल है, ये फेस एक ट्रायंगल है, ये फेस एक ट्रायंगल है, ये फेस एक ट्रायंगल है।
ठीक है, तो अब इस सिचुएशन में आप बता सकते हैं कि इसके कितने फेसेस होंगे, और नज़र आ रहा है कि चार फेसेस हैं। इसमें बता सकते हैं आपके कितने एजेस होंगे, तो नज़र आ रहा है एक दो तीन चार पाँच छः एजेस नज़र आ रहे हैं जी। और इसके कितने वर्टाइसेस नज़र आ रहे हैं, एक कोना, दो कोना, तीन कोना, चार कोना, चार नज़र आ रहे हैं। चलें ये भी मैंने कर दिया, बाकी आप शाबाश खुद कर लें। ये तो बहुत आसान है, पिरामिड चार चार ट्रायंगल्स वाला पिरामिड है। ये वाला तो देखने में समझ में आ रहा है ना कि एक ट्रायंगल ये है, एक ट्रायंगल ये है, एक ट्रायंगल इसके पीछे, एक ट्रायंगल इसके पीछे और नीचे स्क्वायर है। तो इसके आप शाबाश लिखिए। और सिमिलरली कोन के अंदर नंबर ऑफ फेसेस दो हैं, एक इसका ये वाला फेस है, एक चारों तरफ वाला फेस है कोन में। और इसके जो एजेस हैं कोन में, कोन का जो है वो एक ही एज है, वो ये एज, अगर यहाँ पे आप अंगूठा फेरेंगे तो आपको एज फील होगा, तो कोन में एक ही एज होता है। और कोन के अंदर जो है वो कितने वर्टाइसेस, कितने कोने होते हैं, तो कोन के अंदर वर्टाइस भी वन ही होता है। ठीक है, एक कोना ही मिलता है कोन में हमें। तो यूँ आ, ये पूरा चार्ट कंप्लीट हो गया 6.11 का। इसी के साथ साथ मैं आपको 6.12 भी सॉल्व करवा दूंगा कि वो बहुत छोटी सी है, तो अगर वो करने में हमने पूरी एक अलग वीडियो बनाने की कोशिश की तो वो तो आ, दो मिनट की वीडियो बनी होगी, सिर्फ दो सवाल है। इसमें आपको नेट्स का कॉन्सेप्ट दिया गया है। नेट क्या होता है? नेट होता है किसी भी थ्री डी शेप को काटना इस तरह से कि वो जब उसके पैचेस को जोड़ा जाए तो वापस थ्री डी शेप बन जाए। सबसे अच्छी एग्जांपल इसकी ये होती है कि जी आपने एक ये बॉक्स सा बनाया, आपने देखा होगा अक्सर बच्चों को खेलने के लिए देते हैं इस तरह की चीज़ें। ठीक है, किसी थ्री डी बॉक्स को, थ्री डी हॉलो बॉक्स को अनरेवल करें, उसके जो फेसेस हैं उनको खोल दें, तो ये देखें ये एक क्यूब का नेट बन गया है। ये इसका बेस है, इसको यूं फोल्ड करेंगे, इसको यूं फोल्ड करेंगे, इसको यूं फोल्ड करेंगे, इसको यूं फोल्ड करेंगे, तो ये साइडें पूरी हो जाएंगी और ये वाला जो है टॉप पे आ जाएगा। ये इमेजिन करना पड़ेगा आपको थोड़ा सा, ठीक है। यही तरह से स्क्वायर पिरामिड जो ऊपर आपने देखा था, स्क्वायर पिरामिड का अगर नेट बनाने बैठेंगे तो किस तरह का बनेगा? कुछ ऐसा बनेगा कि ये उसका बेस होगा, फिर ये एक उसकी नोक होगी, ये दूसरी नोक होगी, ये तीसरी नोक होगी, ये चौथी नोक होगी, ये चारों ऊपर आके ऐसे फोल्ड होके मिल जाएंगी, तो ये पूरा नेट कंप्लीट हो जाएगा। ठीक है, नेट को मेजर करके आप बना सकते हैं कि आपको ये सोचना है कि आपको टू सेंटीमीटर का ये चाहिए, फिर टू टू सेंटीमीटर के ये चाहिए, तो आप बाकायदा मेजर करके इसको पहले पेपर पे मार्क करते हैं और फिर उसके हिसाब से आप इसको कटिंग कर लेते हैं इसकी। ठीक है, तो ये कोई मुश्किल काम नहीं है। इसमें क्या करना है, इसमें आपको एक नेट बनाना है, तो इसलिए अब मेरे पास इसका काम नहीं होना, ये काम आपको अपने पास करना है ख़ुद से कि आपको एक नेट बनाना है जिसको आप यूं भी खोल सकते हैं और यूं भी खोल सकते हैं। क्या मतलब हुआ इस बात का? इसका मतलब ये हुआ कि ये तो एक इसका बेस हो जाएगा। थोड़ी जगह क्लियर कर लूँ मैं, फिर वहाँ बनाता हूँ कि जैसे कि मैं ये बात कर रहा हूँ कि ये चार सेंटीमीटर बाय दस सेंटीमीटर का है ना, तो ये चार बाई दस का एक तो इसका बेस बनेगा। ठीक है, फिर ये साइड इधर गिर जाएगी, ये साइड इधर गिर जाएगी, तो ये भी ये तीन सेंटीमीटर बाय दस की है, तीन बाय दस और तीन बाय दस। ठीक है, ये इधर खुल गया, ये इधर खुल गया, ये बेस है अभी। फिर हम, मैं ऐसे चाह रहा हूँ कि ये जब इधर खुले टॉप भी इसी के साथ उधर चला जाए, तो ये टॉप भी चार बाई दस का है, चार बाई दस। अब खाली ये वाले बॉक्सेस रह गए, तो ये है तीन बाई चार का एक बॉक्स इधर खुलेगा, तीन बाई चार का एक बॉक्स इधर खुलेगा, चार तीन चार। इसके अलावा भी तरीक़ों से बना सकते हैं। This is just one way which I came up with, you can come up with many other ways to draw these nets. तो ये आपको ख़ुद बनाना है, कोशिश करें कि हर बच्चा अलग-अलग मतलब बनाने की कोशिश कर ले तो और अच्छा है, मज़ा आएगा। और एक सवाल उन्होंने छोटा सा किया है कि ये जो शेप इन्होंने दिया है ये शेप किस चीज़ का लग रहा है, तो बहुत वाज़ेह है, ये ऐसे फोल्ड हो जाएगा, ये ऐसे फोल्ड हो जाएगा और ये उसके टॉप पे चिपक जाएगा आके। तो ये ऐसे पहले ये वाला जो शेप है ये ऐसे फोल्ड हो जाएगा और ये इसको ऊपर से आके ऐसे क्लोज़ कर देगा, इनक्लोज़ होना चाहिए ना नेट जो है, तो फिर ये कोन का शेप है जिसको कि ये बना रहा है। ठीक है, 6.12 भी हो गई आराम से हमारी। तो 1 1 और 1 2 को हमने एक ही वीडियो में निपटा दिया। तो आप इसको शाबाश कंप्लीट कीजिए। इंशाल्लाह हम आपसे नेक्स्ट एक्सरसाइज में मुलाकात करते हैं। अल्लाह हाफिज़।